VisphotakNews के प्रायोजक हैं red pro real estate developers.
अर्थव्यवस्था, जीडीपी और रोजगार, इन सभी से मिलकर होता है देश का विकास। सरकार के योगदान से ही मिलती है देश को नई रफ्तार, लेकिन मोदी सरकार के राज में ना तो अर्थव्यवस्था को गति मिल पा रही है और ना तो जीडीपी बढ़ पा रही है। आलम यह है कि रोजगार से ज्यादा बेरोजगारी बढ़ रही है। बावजूद इसके मोदी सरकार के आठ साल पूरे होने पर जगह-जगह जश्न मन रहा है, तारीफें की जा रही हैं, वाह वही लूटी जा रही है, मगर हकीकत बताती है कि महँगाई रिकॉर्ड स्तर पर पहुँच गई। आंकड़ों पर गौर करें तो साल 2014 में जब नरेंद्र मोदी ने प्रधानमंत्री का पद संभाला तो उस वक्त देश की जीडीपी वृद्धि की दर सात दशमलव चार फीसदी थी, लेकिन 2022 आते आते ये सात दशमलव तीन फीसदी के स्तर पर पहुँच गई। वहीं अप्रैल 2022 में देश में खुदरा महँगाई दर सात दशमलव सात नौ फीसदी हो गई है। ये आठ साल का उच्चतम स्तर है। वहीं थोक महँगाई भी तेजी से बढ़ते हुए पंद्रह फीसदी के स्तर को पार कर गई है। महँगाई के पीछे डॉलर के मुकाबले भारतीय मुद्रा में आ रही गिरावट का बड़ा योगदान है। रुपया डॉलर के मुकाबले टूटकर सतहत्तर दशमलव पाँच नौ के निचले स्तर पर पहुँच गया। वहीं रोजगार देने के मामले में भी नरेंद्र मोदी सरकार काफी पीछे है। साल 2018 में बेरोजगारी दर पाँच दशमलव छह शून्य फीसदी थी, जबकि centre for monitoring Indian economy के ताजा आंकड़ों को देखें तो अप्रैल 2022 में देश में बेरोजगारी दर बढ़कर सात दशमलव आठ तीन फीसदी पर पहुँच गई। देश में जैसे जैसे बेरोजगारी बढ़ती जा रही है, तेल की कीमतें भी आसमान पर पहुँच रही हैं। मई 2014 में देश की राजधानी दिल्ली में पेट्रोल की कीमत इकहत्तर रुपए इकतालीस पैसे प्रति लीटर थी, जो कि 24 मई को छियानवे रुपए बहत्तर पैसे प्रति लीटर पहुँच चुकी है। ये आंकड़े साफ बताते हैं कि मोदी सरकार में देश तरक्की की राह पर नहीं बल्कि बर्बादी की राह पर आगे बढ़ा है।